दिल्ली में 15 अक्टूबर से लवकुश रामलीला कमेटी की रामलीला का आयोजन होने वाला है। खास बात यह है कि इसमें केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे भी किरदार निभा रहे हैं। क्या कुछ होगा उनका किरदार और क्या कुछ खास होने वाला है, हम सीधा उनसे जानेंगे। सर, हमने आपको पार्लियामेंट में देखा है, हमने आपको लोगों के मुद्दे उठाते देखा है और अब हम आपको रामलीला के मंच पर भी देखने वाले हैं। कौन सा किरदार निभाएंगे?
देखिए, किरदार तो मैं जिस धरती से आता हूं, महर्षि विश्वामित्र की तपोभूमि है, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का प्रथम कर्मभूमि और पराक्रमी राम के रूप में जहां उन्होंने ताड़का का वध किया, सुबाहु उसके पुत्र का वध किया, मारीच को सज्जोजन पार गिराया जिसका नाम आज मॉरिशस है। और मैं उस भूमि का पुत्र हूं, सेवक हूं, वहां का सांसद हूं, तो स्वाभाविक है उस भूमि में अहिल्या जैसी माता, जो नारी शक्ति का सशक्तिकरण का सबसे बड़ा उदाहरण, गौतम ऋषि की पत्नी जिनको स्थापित थी, और उनको भी भगवान श्री राम ने वहां अवतरित किया, पत्थर से मूर्ति से नारी शक्ति में फिर से लाया उनकी तपस्या के कारण। नारी शक्ति की प्रेरणा वो कुंज पुंज रही थी, तो नारी शक्ति को जो अभिशप्त थी उनका अभिशाप भी समाप्त हुआ उस हाथों से। तो श्री राम का प्रथम कर्मभूमि और महर्षि विश्वामित्र की तपोभूमि, बावन भगवान जिन्होंने बलि का अहंकार नष्ट किया था, विष्णु के पहला मनुज अवतार थे, उनका भी प्राकट्य भूमि वही सिद्धाश्रम बक्सर है, जो पहले सतयुग में सिद्धाश्रम, आज का बक्सर। तो मुझे बहुत गौरव है कि सनातन संस्कृति तमाम जो हमारे जितने भी ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों में वहां का वर्णन है। और महर्षि विश्वामित्र ने गायत्री मंत्र की भी रचना उन्होंने किया उसी भूमि पर। तो वो भूमि कितना पवित्र भूमि है और आपके सभी ग्रंथों में लिखा हुआ है उससे पवित्र भूमि सृष्टि में कोई नहीं है। तो मैं उस भूमि का सेवक हूँ, सांसद हूँ, मुझे गौरव है। और असुर शक्ति का नाश करने का, और आज के जो ऐसे सनातनी, और मैंने पिछले साल ही सनातन संस्कृति समागम राम राज्य की ओर मैंने घोषणा किया था और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो सम्मेलन हुआ था, लाखों लोग प्रतिदिन नौ दिनों का वो कार्यक्रम था। और इसलिए ऐसे सनातन को गाली देने वाले उनका भी नाश करने के लिए, और भगवान श्री राम इस बार रामलला की स्थापना फिर से होने जा रही है अयोध्या में, और बक्सर में श्री राम की वो मूर्ति भी बनने वाली है। और सिया जी, बिना सिया का राम कहाँ से, सीतामढ़ी में माता जानकी का भी दो सौ इक्यावन फुट की मूर्ति बनेगी। तो हम सभी लोगों ने ये संकल्प लिया है, साधु संतों ने हमें संकल्प दिलाया। तो ऐसे लोगों का वध करना, असुर शक्ति का नाश करना हम सब लोगों का कर्तव्य होता है। और जुगों जुगों तक भावी पीढ़ियों को ये संदेश युवा राम का, जो बला और अति बला विद्या का ज्ञान अर्पित करके उन्होंने ताड़का का वध किया था। और आप देख लीजिए, बिना हनुमान का राम कहाँ से, ये हनुमान का गदा भी चलेगा। और धनुष बाण कहाँ है भाई, लाओ लाओ लाओ, धनुष बाण भी चलेगा।
इनके रामलीला
सर, इस बीच एक सवाल और भी, हमने आपको हमेशा जनता के जो मुद्दे हैं उन्हें मुखर होकर उठाते हुए देखा, उस पर बात करते देखा, लेकिन शायद ही बहुत कम लोगों को ये पता होगा कि आप एक्टिंग भी जानते हैं और यही वजह है कि आपने अभी बताया कि बचपन से एक्टिंग करते आए हैं।
मुझे खुशी है कि मैंने बचपन में जब मैं मुश्किल से 11-12 साल का रहा होगा, मुझे एक अभिनय का पाठ मिला था और वो पाठ मैंने बड़ा प्रेम से किया था। मैंने गीत गाया था, वो गीत आज भी मैं भूलता नहीं। और वो गीत है, रहना नहीं देश बिराना है, यह तन है एक वस्त्र पीताम्बर, पाठ चढ़े धुल जाना है, रहना नहीं देश बिराना है। तो ये ऐसे लोगों के लिए है कि पाठ चढ़ते ही धुल जाना है। ये आत्मा और आ, अमर है, अजर है, शरीर नश्वर है। तो मैंने बचपन से ही वो पाठ किया है। शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, इसलिए शरीर को घमंड मत करो कि हम बहुत सुंदर है। ये शरीर काम के लिए है, शरीर हमारे माध्यम से अच्छे काम कैसे हों, इस शरीर का सदुपयोग करिए, शरीर का दुरुपयोग नहीं हो।
आखिरी सवाल सर मेरा आपसे कि बस आखिरी सवाल ये है मेरा कि हर साल हम देखते हैं रामलीला में तीन पुतले जलाए जाते हैं, लेकिन इस बार सनातन जो विरोधी है उनका चौथा पुतला जलाया जाएगा, किस तरह से आप इसे देखते हैं और कितना
अच्छी बात है ना, जो सनातन है। आज ऐसे नौटंकी करने वाले बहुत सारे, माफ करना, ये मंच जो है आज का रामलीला मंच है, इसलिए मैंने इस मंच से किसी नौटंकी वालों को नहीं बोल, लेकिन जो लोग अपने पूर्वजों को गाली देते हैं, अभी श्राद्ध पक्ष चल रहा है, कल ही खत्म होगा। हमारे शास्त्र में सातों द्वीप में बसे हुए लोगों को जल तर्पण करते हैं, अर्पण करते हैं। हम अपने ही पितरों को नहीं बल्कि सभी पितरों को, और यहां तक जो चींटी, कीट, पतंग, अगर गर्भ में भी वो कीट, कीट के गर्भ में भी बच्चा पैदा ना हुआ और मर जाए, उसके लिए भी जल तर्पण करते हैं। यह है भारत की संस्कृति और सभ्यता। लेकिन वैसे लोग ना जो समझ करके भी और गलत कर रहे हैं, वो राक्षस का रूप ले रहे हैं, वो फिर से ताड़का को उत्पन्न करने का, फिर से लंकेश रावण को उत्पन्न करने का, ऐसे सनातन धर्म का अपमान करने वाले जो थूक फेंकेंगे तो थूक उनके सर पर जाएगा, ये पता नहीं। इसलिए सनातन शाश्वत है, चिरंतन है, सनातन सर्वस्व सब दिन के लिए अमरत्व है। इसलिए सनातन को गाली देने वाले स्वयं नाश हो जाएंगे।
धन्यवाद सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो ये थे केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे, जिन्होंने हमें बताया कि जो सनातन का नाश करेगा उनका नाश खुद हो जाएगा। विजय राजा के साथ नीतू झा, आज तक, दिल्ली।